Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ द हिंदू के कुछ इंपॉर्टेंट Daily Vocabs का डिस्कशन करता हूं। तो उसी सिलसिले को हम कंटिन्यू रखते हुए आज डे 87 है जिसमें एंटर कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो में क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं क्या है वीडियो में। तो अगर आज हम बात करें, हमारे पास जो पहला वर्ड है वो है रेटिफाई। रेटिफाई एक वर्ब होता है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है to make an agreement officially acceptable by voting for और साइनिंग इन इट। मतलब किसी चीज को ऑफिशियली एग्री कर जाना, एग्री हो जाना किसी चीज को लेके ना, वो होता है रेटिफाई करना, ठीक है। आप सहमत हो किसी चीज से, वो कहलाता है रेटिफाई। एक शब्द में कहें तो पुष्टि करना या सहमति दिखाना अपनी, ठीक है। सिनोनिम की बात करें तो वैलिडेटेड और इंडोर्सिंग हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो रिजेक्ट और रिवोक हो जाएगा। बात करें सेंटेंस में इसको कैसे यूज किया गया है तो the agreement has yet to ratify by all the countries. तो जो एग्रीमेंट है वो अभी भी कई सारी कंट्रियों द्वारा रेटिफाई नहीं किया गया है, ऐसा इस सेंटेंस में कहा गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला जो वर्ड हमारे पास है वो क्या है? वो है बोइड। बोइड एक वर्ब होती है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है to keep something at a high level. इसके पहले मैं बोइड का आपको, इसके पहले वाले सेशन में मैंने बोइड का मतलब बताया था कि हैप्पीनेस देना किसी को ना, उत्साहित करना किसी को होता है। लेकिन बोइड के दो मतलब होते हैं और दोनों वर्ब ही, दोनों वर्ब की तरह ही यूज होते हैं। एक का मैंने बता दिया, सेकंड का मैं आज बता रहा हूँ। इसका मतलब होता है to keep at a high level, किसी चीज को एक ऊंचाई पर लेकर जाना, ऊंचाई पर रखना, वो होता है बोइड, ठीक है। तो ऊंचे स्तर पर रखना आप बोल सकते हो एक सेंटेंस में इसको। और बात करें सिनोनिम के इसके तो ब्लॉस्टर या बूस्ट हो जाएगा। और एंटोनिम की बात करें तो डीमोटिवेट या डिप्रेस्ड हो जाएगा, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो share prices were buoyed by the news of a take over. तो जो शेयर प्राइसेस थे वो बहुत तेजी से ऊपर की तरफ भागे, कब? जब ये न्यूज आई कि टेक ओवर कर लिया गया है पर्टिकुलर कंपनी का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला जो वर्ड हमारे पास वो है अपहोल्ड। अपहोल्ड एक वर्ब होती है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है to support a decision etcetera, specially when other people are against it. तो किसी डिसीजन को सपोर्ट करना जब उसके खिलाफ और दूसरे पीपल हों, सब लोग उसके खिलाफ हों, तब आप उस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हो, वो कहलाता है अपहोल्ड। जनरली फ्रेंडशिप में ये चीज़ देखने को मिलती है। कई बार आपके फ्रेंड गलत होते हैं बट आप उन्हें सपोर्ट करते हो, तो आप क्या कर रहे हो? आप अपहोल्ड कर रहे हो, ठीक है। तो इसको एक सेंटेंस में कहें तो समर्थन देना हो जाएगा, एक शब्द में अगर कहें तो समर्थन देना हो जाएगा।
सिनोनिम की बात करें इसके तो इंड्योर करना और सस्टेन करना। एंटोनिम की बात करें तो ओवरटर्न कर देना और अपोज कर देना, ठीक है। सेंटेंस में यूज देखें इसका तो he took an oath to uphold the constitution. तो उसने एक शपथ ली, ओथ का मतलब होता है शपथ लेना कि मैं कॉन्स्टिट्यूशन का समर्थन करूंगा जो भी कॉन्स्टिट्यूशन बना होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है ब्रीच। एक नाउन होता है ये, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है an act that breaks an agreement और अ लॉ एटसेट्रा। तो कोई एक ऐसा कार्य जो किसी एग्रीमेंट को या किसी लॉ को, किसी कानून को तोड़ता हो, वो कहलाता है ब्रीच करना, ठीक है। एक शब्द में अगर देखें तो उल्लंघन करना आप बोल सकते हो इसको। सिनोनिम की बात करें तो कॉन्ट्रावेंशन और वायलेशन हो जाएगा। और एंटोनिम की बात करें तो कीप करके रखना और ऑब्जर्व करके रखना और प्रिजर्व करके रखना, ऐसा भी बोल सकते हो, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो if you breach your contract they will claim damage. तो अगर आपने अपना कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच किया तो वो लोग डैमेज के लिए क्लेम करेंगे, ऐसा बोला है इस सेंटेंस में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड हमारे पास वो है इनरोचमेंट। इनरोचमेंट नाउन होता है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है intrusion on a person's territory right etcetera. मतलब किसी के टेरिटरी मतलब होता है जमीन जायदाद पे, ठीक है, और किसी के राइट्स पे, मतलब अपने उस पे राइट्स होते हैं हमारे, उस पर किसी का इनरोचमेंट होना, किसी को कब्जा करना, किसी का घुसपैठ करना, कोई आक्रमण करना, ऐसा बोल सकते हो कि आप कब्जादारी करना ना, तो इनरोच कहलाता है। जैसे जब गाँव में आप लोगों ने सुना होगा कि कब्जा कर लिया है इन्होंने ना, हमारी ज़मीन पे कब्जा कर लिया है, केस चल रहा है ऐसा टाइप, तो वो जो कब्जा वर्ड होता है ना, वो होता है इनरोचमेंट, ठीक है, ऐसा। तो एक शब्द इसका देखें तो अतिक्रमण आप कह सकते हो, आक्रमण कह सकते हो, घुसपैठ कह सकते हो, जो भी आपको समझ में आए ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है। तो इन्वेजन और इंट्रूजन इसका सिनोनिम हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो असिस्ट करना और फैसिलिटेट करना, मतलब उनकी सहायता करना, ठीक है, उन, उनको परेशान ना करना, उनको अति, उन पर आक्रमण ना करना, उनकी सहायता करना हो जाएगा। सेंटेंस में यूज देखें तो far from harming the city, मतलब सिटी को हार्म करने की बात तो दूर है। Encroachment on the green belt, अगर आपने ग्रीन बेल्ट पर अतिक्रमण किया, आक्रमण किया, will harm the surrounding village, तो जो अगल बगल के गांव है वो उनको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। सिटी की तो बात अलग है, उन विलेजेस को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा अगर वो ग्रीन बेल्ट मतलब होता है कि जहाँ पर पेड़ जंगल होते हैं ना, उनको अगर आपने चोट पहुंचाया, क्षति पहुंचाया, तो ऐसा इस सेंटेंस में कहा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है इम्प्लिसिटली। इम्प्लिसिटली एडवर्ब होता है ये, ठीक है। इसका मतलब होता है in a way that is suggested but not communicated directly, मतलब कोई चीज आपको सजेशन तो दी जा रही है लेकिन इनडायरेक्ट वे में दी जा रही है, डायरेक्टली वो चीज़ सजेस्ट नहीं की जा रही है। जैसे फॉर एग्जांपल एक देता हूँ मैं आपको, आपके मार्कशीट जो होती है मार्कशीट आपके, जब आपके मार्कशीट आपके टीचर देखते हैं तो कई बार ऐसा होता है प्रिंसिपल तक पहुंचती है वो बात, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्या करता है, आपको सजेशन देगा लेकिन डायरेक्टली नहीं देगा, आपके टीचर से कह देगा, तो टीचर आपको बता देंगे, ठीक है। तो किसी चीज़ के बारे में कहना बोल सकते हो आप, एक तरह से सुझाया, सुझाव सुझाया गया लेकिन सीधे सीधे डायरेक्टली आपसे नहीं कहा गया, ठीक है, किसी के थ्रू कहलवाया गया, ठीक है। तो एक शब्द में आप स्पष्टतः कह सकते हो आप इसको, ठीक है। और सिनोनिम की बात करें तो कंप्लीटली या एब्सोल्युटली, ठीक है। और एंटोनिम की बात करें तो डाउटिंग है और क्वेश्चनिंग है, ठीक है। सेंटेंस में यूज देखें, the report implicitly questioned his competence, मतलब जो रिपोर्ट है वो इम्प्लिसिटली ये सुझाव दे रही है कि इनके जो इनका जो पावर है, इनका जो एबिलिटी है उस पर क्वेश्चन किया जा रहा है, इनके जो रिपोर्ट है वो क्वेश्चन कर रही है इनकी एबिलिटी पे, ठीक है, ऐसा कहा गया है इस सेंटेंस में, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है इंडोर्स। इंडोर्स एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है to say publicly that you give official support और agreement to a plan, statement, decision etcetera. मतलब इसका सिनोनिम रेटिफाई हो सकता है, ठीक है, कह सकते हो रेटिफाई इसका सिनोनिम हो जाएगा। तो किसी पब, आप आप इस बात को पब्लिकली कह रहे हो कि मैं किसी प्लान को सपोर्ट करता हूँ ऑफिशियली, ठीक है, एग्रीमेंट को, कोई प्लान है, कोई आइडिया है, उसको मैं ऑफिशियली सपोर्ट कर रहा हूँ, मैं उसके समर्थन में हूँ, तो वो इंडोर्स कहलाती है, ठीक है। एक शब्द में कहें तो समर्थन करना इसको बोल सकते हो आप, ठीक है। सिनोनिम की बात करें तो सपोर्ट और इंडोर्समेंट हो जाएगा, और एंटोनिम की बात करें तो रिजेक्ट और डिक्लाइन हो जाएगा। बात करें सेंटेंस में इसका कैसे यूज किया गया है, तो members of all parties endorse a ban on fire arm. तो जितने भी पार्टी के मेंबर्स हैं उन्होंने सपोर्ट किया है फायर आर्म को बैन करने का। तो फायर आर्म क्या होती है, फायर आर्म मतलब गन होती है, गन्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है बुलवर्क। बुलवर्क एक नाउन होता है, इसका मतलब होता है something that protect you from dangerous और अनप्लीजेंट सिचुएशन। तो कोई ऐसी चीज जो आपको डेंजरस और अनप्लीजेंट मतलब खराब सिचुएशन से प्रोटेक्ट कर रही हो वो कहलाती है बुलवर्क, ठीक है। एक शब्द में कहें तो बचाव करना हो जाएगा। सिनोनिम की बात करें तो वॉल और फोर्टिफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। जैसे कोई शील्ड होती है ना, शील्ड कहते नहीं कि शील्ड है, शील्ड क्या करती है, बचाव करती है ना आपका, बुलवर्क का काम कर रही होती है आपके लिए वो, ठीक है। और एंटोनिम की बात करें तो जियो पैराडाइज और ससेप्टिबिलिटी हो जाएगा, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो the organisers also see the programme as an important bulwark against extremism. मतलब जो ऑर्गेनाइजर्स हैं उन्होंने एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया होगा, उसको देख रहे हैं एज कि जो एक्सट्रीमिज्म है, जो लोग हमें हमारा अपोज करते हैं, उनको उनके लिए वो प्रोग्राम बचाव का काम करेगा। उस प्रोग्राम के थ्रू वो कोई मैसेज सेंड कर रहे होंगे शायद पब्लिक को, मीडिया को, ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है फ्रे। फ्रे एक नाउन होता है, इसका मतलब होता है अ फाइट, एन आर्ग्यूमेंट और एनी लाइवली एक्शन सीन। मतलब कोई बहस, कोई झगड़ा, कोई लड़ाई, कोई ऐसा चीज जो लाइव दिख रही हो, सामने हो, एकदम रियल हो, ऐसा बोल सकते हो, वो कहलाती है फ्रे, ठीक है।
तो झगड़ा या बहस, कोई बनावटी ना हो, वो एक रियल हो, ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है। झगड़ा या बहस बोल सकते हो एक शब्द में। सिनोनिम की बात करें तो कॉन्फ्लिक्ट और कॉन्टेस्ट हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो पीस और एकॉर्ड हो जाएगा। सेंटेंस में यूज देखें इसका तो France entered into the fray as an ally of Russia. तो फ्रांस एक फ्रे में, एक झगड़े में घुस चुका है रशिया के एलाई बन के, and declared war against on Germany, और जर्मनी के ऊपर उसने वॉर डिक्लेयर कर दिया है। इस सेंटेंस में ऐसा बोला गया है, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला जो वर्ड है वो है एश्यू। एश्यू एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है अवॉइडिंग समथिंग इंटेंशनली और giving up something, giving something up, मतलब किसी चीज़ को आपने इंटेंशनली अवॉइड किया है ना, जानबूझकर मना किया किसी चीज़ को, अनजाने में आपसे गलती नहीं हुई है, वो चीज़ आपने अगर मना किया है तो वो जानबूझकर किया क्योंकि आपका उसमें मन नहीं लग रहा, ठीक है, ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक। एक शब्द में कहें तो त्याग देना, किसी चीज़ को आप जब त्यागते हो तो वो जानबूझकर त्याग रहे होते हो, ठीक है। या तो एक कई बार होता है मजबूरी में त्यागना, लेकिन कई बार आप जानबूझकर त्यागते हो तो वो एश्यू कहलाता है, ठीक है। सिनोनिम की बात करें तो अवॉइड करना और इल्यूड करना हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो एक्सेप्ट और एक्नॉलेज करना हो जाएगा। सेंटेंस में अगर इसका यूज देखें तो you guys should eschew social media till your final selection. ये मैंने बनाया है सेंटेंस, ये मैंने बता रहा हूँ आपको कि आप लोगों को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से बहुत दूर रहना चाहिए क्योंकि बहुत टाइम वेस्ट करते हैं आपका जब तक आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो जाता है। थोड़ा बहुत रहिए, एक्टिव रहिए, नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल दूर हो जाइए, लेकिन एक टाइम डिसाइड रखिए कि भाई इससे ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अभी हमारे सारे वोकैब्स खत्म हो चुके हैं, अब बात करते हैं इडियम एंड फ्रेजेस की। तो call it a day, call it a day का मतलब क्या होता है? कॉल इट अ डे का मतलब होता है स्टॉप वर्किंग ऑन समथिंग। तो किसी चीज़ पर काम आपने रोक दिया है, बंद कर दिया है, तो वो हो गया आज के लिए कॉल इट अ डे, ठीक है, आज इस पर काम नहीं होगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट है cut somebody some somebody some slack. Cut somebody some slack का क्या मतलब होता है? कट समबडी सम स्लैक का मतलब होता है do not be so critical, बहुत ज़्यादा आलोच आलोचनात्मक मतलब मत होइए, बहुत ज़्यादा किसी को क्रिटिसाइज मत करिए, ठीक है। तो वो होता है do not sorry cut somebody some slack. तो इसका मतलब हुआ बहुत ज़्यादा आप क्रिटिकल मत होइए, बहुत ज़्यादा आलोचना मत आलोचना मत करिए, बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज मत करिए किसी चीज़ को, ठीक है। एक होता है कि एकदम ही क्रिटिसाइज कर रहे हो, उसकी अच्छी चीज़ें दिख ही नहीं रही हैं आपको, क्योंकि हर एक चीज़ में ना अच्छी होती है चीज़, कुछ चीज़ें अच्छी होती है, कुछ बुरी होती हैं, तो दोनों को एक पैरेलल वे में रख के चलना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है फ्रेजल वर्ब्स हैं या कुछ। तो अपील टू का क्या मतलब होता है? अपील टू के दो मतलब होते हैं, टू प्लीड और मेक अ रिक्वेस्ट। तो कई बार जब हम रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं तो अपील कर रहे होते हैं, प्लीज़ कहते नहीं प्लीज़ ये काम कर दीजिए हमारा, तो ऐसे अपील करना कि रिक्वेस्ट करना, ठीक है। और एक होता है टू बी अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग, कोई चीज़ बहुत ही अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग नजर आ रही है, वो होती है अपील टू। एग्जाम्पल भी लेकर आया हूँ, he appeal to the court to change its decision. तो उसने कोर्ट से अपील किया कि प्लीज़ अपना डिसीजन आप बदल दो, ठीक है। ये पहला एग्जाम्पल हो गया। सेकंड है एवैकेशन ऑफ सब बाथिंग।
डजंट अपील टू मी, तो एक वैकेशन होता है सब बाथिंग, सब बाथिंग मतलब होता है धूप सेकना, ठीक है। तो वैके जो सब बाथिंग का वैकेशन होता है, छुट्टी होती है, वो मुझे अट्रैक्ट नहीं करती है, मुझे पसंद नहीं आती है, ऐसा बोला है इस सेंटेंस में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है अप्लाई फॉर। अप्लाई फॉर का क्या मतलब होता है? अप्लाई फॉर का मतलब होता है to make a formal request for something, job, permit, loan, etcetera. तो किसी चीज़ के लिए अप्लाई करना, रिक्वेस्ट डालना, ठीक है, वो कहलाता है अप्लाई फॉर। हम लोग ने बहुत बार इसको यूज़ किया है अपने नॉर्मल डे लाइफ में, ठीक है। तो एग्जाम्पल है he applied for a scholarship for next semester, तो उसने नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए अपने स्कॉलरशिप को अप्लाई किया, ठीक है। चलिए फिलहाल वीडियो में इतना था। दो क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं मैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एक है प्रोएक्टिव, ये कल के ही क्वेश्चन है, और एक है अनअटेनेबल, ये भी कल का ही क्वेश्चन है। आपको कोशिश करना है कि एक सिनोनिम एक एंटोनिम दोनों के कोशिश करिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करने की, और साथ ही अगर आप बना सकते हो तो एक सेंटेंस फ्रेम करके कमेंट करो, मैं उस पर रिप्लाई करूंगा, ठीक है। चलिए फिलहाल वीडियो में इतना था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। जी मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लो, सभी वीडियोस की लिंक और पीडीएफ मैं यहीं शेयर करता हूँ, ठीक। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.